Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ से आपको बताते हैं कि ये न्यूज़ प्रीलिम्स से कैसी पूछी जाएगी, मेंस से कैसी पूछी जाएगी। Particular Monday to Friday answer writing की जाती है और एडिटोरियल बेस पर, प्रीवियस ईयर के बेसिस पर। सबसे पहले ओवरऑल सेक्शन को जान लेते हैं, न्यूज़पेपर में कौन कौन सी न्यूज़ आई है। मेडिकल सीट्स के लिए ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए कोटा, ऑल इंडिया कोटा यहाँ पर दे दिया गया है। चोला आइडल्स लाए गए हैं ऑस्ट्रेलिया से। अस्थाना की पोस्टिंग में सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट का वायलेट किया गया है, ऐसा दिल्ली असेंबली ने बोला। क्यों बोला ये डिस्कस करेंगे। एनजीटी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सभी एडिटोरियल को डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं, प्लस उनके बेसिस पे आपको UPSC मेंस क्वेश्चन भी दिया जाएगा आज के उसमें। फंडामेंटल राइट, क्या वैक्सीन लगाना फंडामेंटल राइट है, मैंडेटरी करना या वॉयलेशन है या नहीं। लोकसभा ने दो बिल पास कर दिए बिना डिबेट के, ये डिस्कस करेंगे। वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ करेंगे, फिर बिजनेस न्यूज़ कर लेंगे। नाउ अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ यहाँ पर होता क्या है, देखिए डेली के बेसिस पर एक UPSC मेंस क्वेश्चन हम देते हैं और हिंदू एनालिस्ट में जिनको नहीं पता, आ, हम डेली कल से करंट अफेयर देना शुरू कर चुके हैं, जो एक्स्ट्रा भी हैं। अर्थ ओवरशूट डे, ठीक है, ये नई वीडियो आ चुकी है, नया एक्सपेरिमेंट किया गया है, नेचर की वीडियो है, नेचर में शूट की गई है और बहुत सारे वीडियो के लिंक हम इसी ग्रुप में देते हैं, तो ये ग्रुप ज्वाइन करना ना भूलें। और डेली के बेसिस पर UPSC मेंस क्वेश्चन, देखिए कल का ही क्वेश्चन स्पाईवेयर के बेसिस पे है और जो हमारे पेड यूज़र आंसर राइटिंग करते हैं वो भी हम आपसे शेयर करते हैं इसी ग्रुप में, राइट। अगर आप चाहते हैं हमारे साथ pr publication में तैयारी करना तो yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं 499 का। Current affair, daily current affair आपको मिलेंगे, डेली आंसर राइटिंग करवाई जाएगी, ठीक है, दूसरों की आंसर राइटिंग चेक भी कर सकते हैं। एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ नोट्स होंगे, फोन गाइडेंस आपको मिलेगी पूरे एक साल तक। नाउ उसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज और UPSC CSAT video course तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आप ले सकते हैं। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, राइट। नाउ सबसे पहले बात करते हैं ऑल इंडिया कोटा के। ऑल इंडिया कोटा इंट्रोड्यूस किया गया था 1986 सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के बेसिस पे। नाउ दूसरे स्टेट वालों को भी अगर वो दूसरे स्टेट में पढ़ते हैं तो उनको कोटा मिलना चाहिए, ऐसा 1986 से सुप्रीम कोर्ट ने बताया गया। ओके, नाउ अब बात यहाँ पर यह आती है कि जो कोटा स्टार्ट देना कहाँ से शुरू हुआ था। देखिए इनिशियल से तो 1986 में ऑल इंडिया कोटा स्टार्ट कर दिया गया for domicile free merit based opportunity to medical aspirant of state to study in a college in another state. Merit based quota, यानी कि जिसके अच्छे मार्क्स आएंगे उसको सीट मिलेगी। पहले तो ऐसा होता था ना कि पर्टिकुलर उस स्टेट के लिए, जिस स्टेट में कोई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बंदा पड़ रहा है, तो उस स्टेट के पर्सन के लिए वहाँ के लोग साठ परसेंट का रिजर्वेशन की वहीं के लोगों को सीट मिलेगी। But all India quota introduce किया गया 1986, मेरिट बेस्ड अपॉर्चुनिटी वाला कोटा था। उसके बाद इसमें क्या था, 15 से 50 प्रतिशत, fifty nine fifty percent of UG, पंद्रह परसेंट अंडर ग्रेजुएट में, पचास percent PG in government medical colleges are allocated. ना अब बात यहाँ पर यह भी आती है कि 2007 में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने ऑल इंडिया कोटा में जो सीट को क्या कर दिया गया, रिजर्व कर दिया गया, ठीक है, पंद्रह परसेंट शेड्यूल कास्ट के लिए और seven point five percent schedule tribes के लिए, ठीक है। तो अब एससी और एसटी को कब दे दिया गया, फिर 2007 में दे दिया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद ओबीसी की भी रिजर्वेशन की बात आई, तो अब नाउ कल ही डिसीजन आया है नेशनल कोटा मेडिकल सीट्स में 27% ओबीसी को दिया जाएगा और 10% इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को दिया जाएगा, राइट। तो इससे कितना फ़ायदा होगा, 1500 बच्चों ओबीसी स्टूडेंट को हर साल हर वर्ष एमबीबीएस में सीट मिलेगी, 2500 स्टूडेंट्स को पोस्ट ग्रेजुएट में सीट मिलेगी, 550 बच्चों को ईडब्ल्यूएस के बेसिस पर सीट मिलने वाली है और 1000 बच्चे जो हैं पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज करेंगे। ओके, तो ये चीज़ याद रखना, A I Q all India quota start हुआ था 1986 से सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन में। अब सोचो, यहाँ पर एक मुद्दा मैं आपको बताता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन हेतु ये ऑल इंडिया कोटा स्टार्ट कर दिया गया। सोचो, मतलब सुप्रीम कोर्ट का क्या एक्चुअल में, अगर मैं एक नॉर्मल बच्चे से पूछूंगा, अगर वो UPSC नहीं कर रहा या कोई दूसरा एग्जाम नहीं कर रहा और उसको उतनी जानकारी नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट अगर उससे आप पूछोगे तो आप वो कहोगे सजा देने के लिए, वो कहेगा यार इसको सजा दे देगा, उसको सजा दे देगा, आ, इसको ये कर देगा, उसको वो कर देगा। बट सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर देखो कि ऑल इंडिया कोटा के लिए भी डायरेक्शन दे रहा है। तो समझ में आया मैं क्यों कहता हूँ बार बार मेंस में कि सुप्रीम कोर्ट का आप आंसर लिख सकते हो। हमेशा सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन भी दे सकती है, कभी सरकार गलत कर रही है तो इंटरवीन भी कर सकती है, कमेटी भी बना सकती है। सोचो इतना ज़्यादा ऑल इंडिया कोटा के लिए सुप्रीम कोर्ट का ही डायरेक्शन था। तो समझो कि सुप्रीम कोर्ट एक जुडिशियरी है, सिर्फ फैसला सुनाने के लिए नहीं है। अपने UPSC मेंस में बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हो सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है। नाउ चोला आइडल्स। अब चोला डायनेस्टी हमारी डायनेस्टी थी और among 14 art works to be return by Australia. अभी चोला आइडल्स के बारे में, चोला डायनेस्टी के बारे में भी पढ़ेंगे, बट आप कहोगे यार ऑस्ट्रेलिया में चोला डायनेस्टी के ये चीज़ें कहाँ आई। बहुत सारे डीलर्स होते हैं ना, एक जगह से दूसरी जगह मूर्तियाँ पहुँचाते रहते हैं, आर्ट वर्क पहुँचाते रहते हैं। तो उनमें से एक डीलर था Subhash Kapoor, through his the antique shop, उसके पास एक शॉप थी, तो वहाँ ऑस्ट्रेलिया पहुँची। फिर ऑस्ट्रेलिया के उसने बोला कि नहीं ये तो नेशनल गैलरी ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो एनजीए है, उसने बोला कि नहीं ये तो हम इंडिया को लौटाएंगे क्योंकि वहीं से ये रिलेट करती है, वहीं से बिलोंग करती है। ओके, तो ये क्या है, डीलर की वजह से इधर उधर हुआ है, और कुछ मत समझना कि हाँ यहाँ कैसे पहुंची वहाँ कौन कैसे पहुंची। जो एंटीक शॉप होती है तो यहाँ चले जाती हैं एनजीए, फिर नेशनल गैलरी ऑफ ऑस्ट्रेलिया ने बोला कि नहीं ये तो इंडिया से बिलोंग करती है, हम इंडिया वालों को देंगे। अब यहाँ पर मेन जब ये चीज़ें आती हैं, हालांकि इतना बड़ा ये मुद्दा है नहीं, मैं इसको पाँच स्टार में से दो स्टार दूंगा, ठीक है। अब जब मैं अब हर एक न्यूज़ में थोड़ी सी स्टार कैटेगरी भी अब हम बना रहे हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों को उस पर्टिकुलर न्यूज़ में भी समझ में आए कि कौन सी ये है, ठीक है। जैसे ये मेंस के लिए फोर स्टार आप कर सकते हो इसे, ठीक है, पाँच स्टार के बेसिस पर हर एक न्यूज़ को, ठीक है। और इसको उतनी, ये देखिए ये बहुत आते रहती हैं, तो चोला डायनेस्टी में भी पूछ सकता है, नहीं भी पूछ सकता है, तो इसको टू स्टार देंगे बट इसको पढ़ाएंगे, ठीक है। नाउ चोला डायनेस्टी के बारे में आया है तो थोड़ा सा चोलास के बारे में कर लेते हैं। नाइन्थ सेंचुरी की बात करते हैं, जब पल्लवास डिक्लाइन होना शुरू हो गए थे तो जो वैक्यूम, पूरा पॉलिटिकल वैक्यूम भी फुलफिल किया था वो चोला डायनेस्टी ने किया था। विजय लाया चोला, फिर आदित्य फर्स्ट आया, परांतका चोला फर्स्ट आया, राजा राजा फर्स्ट आया उसके बाद। और ये जो थे इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट बात की थी, राजा राजा फर्स्ट ने नेवल स्ट्रेंथ को बढ़ा दिया गया था चोला डायनेस्टी की, इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को रीऑर्गेनाइज किया था, लैंड सर्वे करवाना शुरू कर दिया गया था। एक हज़ार एडी से ही began the conduction of land survey. Land survey होगा उसके बेसिस पे कैसे यहाँ पर क्या चीज़ किया जाएगा, इसमें एग्रीकल्चर लैंड बनाना है या क्या चीज़ करनी है, लैंड सर्वे के बेसिस पर टैक्स कैसे कलेक्ट करना है, यहाँ पर ये शुरू कर दिया था राजा राजा फर्स्ट ने। तो चोला डायनेस्टी के राजा राजा फर्स्ट के बारे में तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है अगर UPSC प्रीलिम्स के बारे में बात करूँ तो। इन्होंने ही ये बताया था कि हिस्टोरिकल इंस्क्रिप्शन, मतलब जो हमारे पास्ट की चीज़ें हैं उनको लिखना गुदवाना शुरू कर दिया था पत्थरों में। He began the practice of associating yuvraj और crown prince with the administration. Raja Raja first being a patron of Shaivism constructed the great Raja Rajeshwara temple, also called the Brihadeeswara temple at Tanjore. ये आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजा राजा फर्स्ट ने बृहदेश्वर टेम्पल बनाया या नहीं, तो वहां पर Rajendra first built the Brihadeeswara temple ऐसा भी आ सकता है, राइट। तो राजा राजा फर्स्ट का नाम याद रखना। बट मैं राजेंद्र फर्स्ट का नाम इसलिए ले रहा था, चोला रूलर में ग्रेटेस्ट रूलर इन्हें बोला जाता है और 1017 एडी में इन्होंने श्रीलंका का कंक्वेस्ट किया और capture the whole Sri Lanka and made it a part of Chola empire. सोचो कितनी बड़ी बात है कि चोला एम्पायर में से एक राजा ऐसा होता है कि वो कंप्लीट श्रीलंका को कैप्चर कर लेता है। तो उसका नाम है, उनका नाम है Rajendra first. He suppress the rebellions of a captured portion of Krishna Tungabhadra Doab. और मतलब इसका मेन तो यही था कि यार श्रीलंका का पूरा कैप्चर कर लिया था, चोला डायनेस्टी में एक राजा ऐसा था राजेंद्र फर्स्ट। सोचो कितना बड़ा नाम है। ओके, चोला सोसाइटी। अब देखिए एडमिनिस्ट्रेशन ये ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं, बट चोला सोसाइटी में इंपॉर्टेंट है, आ, हर किसी एक डायनेस्टी में सोसाइटी, वहाँ समाज कैसा था।
फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम, वर्ण सिस्टम जो है एब्सेंट था, ठीक है। मैं आपसे पूछूंगा कमेंट बॉक्स में फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम कौन कौन से होते हैं, ठीक है। दूसरा, ब्राह्मण्स को, अ, थोड़ा सा प्रिविलेज था, उनको टैक्स नहीं देना पड़ता था, रिलीजियस और इकोनॉमिक पावर उनके पास होती थी। ब्राह्मण्स मतलब क्या होते थे? ब्राह्मण वो जिसके पास, जिसने बुक पढ़ी है, जिसको नॉलेज है, ठीक है। ब्राह्मण्स कोई ऐसा नहीं कि कोई ऐसा वो है जिसको नॉलेजेबल पर्सन है, पढ़ा लिखा है, उसे ब्राह्मण्स कहते थे। तो सोचो ये है। Chola empire linked themselves to solar and lunar dynasty and claims Kshatriya status and called themselves as Brahmya Kshatriya. अब वो चोला एम्परर अपने को सोलार और लूनार डायनेस्टी से लिंक करते थे। मतलब हम सूर्य बोलते हैं ना, बहुत सारे, अ, जो डायनेस्टीज हैं वो बोलती हैं हम सूर्यपुत्र हैं, हम चंद्रपुत्र हैं, मतलब अपने को डायरेक्टली गॉड से कनेक्ट कर लेते थे कि हम, हाँ, हम इनके वंशज हैं, राइट। तो चलिए चोला डायनेस्टी के बेसिस पर इतना हम कर लेते हैं। बहुत दिनों से आर्ट एंड कल्चर का चीज़ें नहीं आई थी, तो चोला डायनेस्टी अपने आप में अब खुद में इंपॉर्टेंट हो जाती है ना। यहाँ पर बात आती है अस्थाना की पोस्टिंग वॉयलेट करता है सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को, ऐसा दिल्ली असेंबली में क्या गया। हर जगह मानसून सेशन चल रहा है, तो दिल्ली में भी अभी मानसून सेशन चल रहा है। अभी हुआ क्या, देखिए बात है 2019 की। सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आता है Prakash Singh versus Union of India के बेसिस पे। वो बोलते हैं, जजमेंट में साफ-साफ ये बोला जाता है कि किसी भी पर्सन को no individual with less than 6 month of service left could be considered for appointment as the head of police force. किसी भी एक ऐसे पर्सन को जिसकी 6 महीने से भी कम जो अपना काम बचा हो, रिटायरमेंट की एज हो, उसको पुलिस के फोर, उस पुलिस फोर्स का हेड कभी नहीं बनाया जा सकता। राकेश अस्थाना तो बहुत ज़्यादा, उनकी सर्विस तो बहुत ज़्यादा कम बची थी, फिर भी उनको क्या बना दिया गया, दिल्ली पुलिस का कमिश्नर बना दिया गया। राकेश अस्थाना के साथ एक और चीज़ ये है, दिल्ली असेंबली ने ये बोला कि रा-, राकेश अस्थाना में पहले से ही बहुत सारे केस चल रहे हैं, ठीक है, पहले से ही बहुत सारे केस चल रहे हैं। इवन 2018 में स्पेशल डायरेक्टर थे सीबीआई के, उनको हटा दिया गया इस पोस्ट से, ठीक है, पोस्ट से हटा दिया गया। अब दिल्ली पुलिस ये बोलती है कि अगर इतना ही इंपॉर्टेंट है राकेश अस्थाना तो 2018 में इनको सीबीआई डायरेक्टर बनाया गया था, फिर हटाया क्यों? और हटाया है तो आप यहाँ पर दिल्ली का आप कमिश्नर क्यों बना सकते हैं या कैसे बना सकते हैं, राइट। तो ये डायरेक्टली दिल्ली असेंबली ने बोला है कि आप तो सुप्रीम कोर्ट का, सेंट्रल गवर्नमेंट से, केंद्र सरकार से, पीएम मोदी की सरकार से, अमित शाह की सरकार से डायरेक्टली बोला गया है कि आप सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट का वायलेशन कर रहे हैं। ओके, तो अब आपके माइंड में ये होगा कि पर्टिकुलर अगर वायलेट हो चुका है तो अब क्या सुप्रीम कोर्ट कोई सुओ मोटो एक्शन ले सकते हैं? मे भी ले सकती है, मे भी नहीं भी ले सकती है, वो सुप्रीम कोर्ट पे बात है। पर क्या लीगली वो ले सकती है? यस, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट जब भी आता है, ये देखिए 2019 के बेसिस पे बोला है कि अगर किसी एक इंडिविजुअल की 6 महीने से कम जो है सर्विस बची हुई है उसको आप पुलिस फोर्स का हेड कभी नहीं बना सकते हैं, राइट। हालांकि एक और चीज़ है, सुप्रीम कोर्ट के जो ये जजमेंट होते हैं वो एक कानून के बराबर नहीं होते हैं, ठीक है। एक लॉ पास करना एक अलग बात है, लोकसभा में राज्यसभा में प्रेसिडेंट के पास साइन हो रहा उसकी अलग वैल्यू होगी और सिर्फ जजमेंट की अलग वैल्यू होती है, ये थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि जजमेंट आप वॉयलेट कर दोगे, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट इसमें एक्शन ले सकती है अगेंस्ट द सेंट्रल गवर्नमेंट और government of India, right. Now NGT dismiss petition against the felling of trees for redevelopment project, यहां पर से आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा। और एक और चीज, ये वाले पर्टिकुलर आएगा मेंस में, ठीक है, मेंस और इंटरव्यू में पूछा जाएगा, प्रीलिम्स में इससे कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। एनजीटी ने एक प्ली डिसमिस की, moved against the felling of trees related to redevelopment project of general pool residential accommodation colonies in the capital. बहुत सारी कॉलोनीज होती हैं, वहाँ पर पेड़ गिराए जा रहे थे तो पिटिशन डाली गई थी, तो उन्होंने डिसमिस कर दी गई है, ठीक है। आ, उन्होंने ये बोला कि हम क्या करेंगे, पेड़ गिराएंगे, एक रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट करना है, तो एनजीटी ने पिटिशन ही डिसमिस कर दी। ऐसी बहुत सारी जो इन्वायरमेंटल केसेस होते हैं वो एनजीटी सॉल्व करती है, तो एनजीटी के बारे में पढ़ लेते हैं। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये एक्ट एस्टेब्लिश हुआ था 2010 में। ये स्पेशलाइज्ड इन्वायरमेंटल कोर्ट की तरह काम करता है। Tribunal guided by the principle of natural justice, मतलब फेयर इलेक्शन के बेसिस पे फेयर डिसीजन लेता है। ट्रिब्यूनल में चेयरपर्सन हैं, जुडिशियल मेंबर हैं, एक्सपर्ट मेंबर हैं, पाँच साल का इनका टर्म है, रीअपॉइंटमेंट इनका नहीं होगा। These are appointed by the central government with chief justice of India की कंसल्टेशन के साथ। uh, इसमें मेंबर्स भी होते हैं, एटलीस्ट दस मेंबर हो सकते हैं, मैक्सिमम बीस फुल टाइम मेंबर हो सकते हैं। एनजीटी जो है कंपनसेशन भी ऑर्डर करती है, जैसे एलजी पॉलीमर में किया था पचास करोड़ का कंपनसेशन। एनजीटी के बाद कुछ सात एक्ट हैं जिनका वायलेशन अगर होता है तो एनजीटी क्या कर सकती है, इन पर एक्शन ले सकती है। ना यहाँ पर वही एक ही न्यूज़ को बड़ा चढ़ाकर एक एडिटोरियल बना दिया गया है। इंडिया और यूएस के बारे में बताया गया है कि बहुत सारी कॉमन चीज़ हैं, बट डिफरेंसेस जो बढ़ रहे हैं उन पर अटेंशन देने की ज़रूरत है। यूएस और इंडिया टू प्लस टू डायलॉग करते हैं और टू प्लस टू का मतलब है यूएसए के फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर हमारे फॉरेन और डिफेंस मिनिस्टर से मिलेंगे। क्वाड समिट लीडर पे हम साथ हैं यूएसए के साथ, ओके, तो ये सब चीज़ें हैं। दूसरा, बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जहां पर यूएस ने विड्रॉल कर लिया अफगानिस्तान से, तो कहीं ना कहीं ये इंडिया के लिए एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं इंडिया के मैंने इंटरेस्ट बताए थे अफगानिस्तान में, हमारे सलमा डैम, बहुत सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं अफगानिस्तान में। दूसरा, जोग्राफिकल लोकेशन भी अफगानिस्तान की बहुत तगड़ी है।
अब एक और चीज़ है, यूएस ने अभी अनाउंसमेंट किया कि एक नया क्वाड विथ उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान और Pakistan on connectivity, but this is another cause for worry for India, right. क्योंकि अगर उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान मिल गए, यहाँ पर अफगानिस्तान और पाकिस्तान का एक नया क्वाड का बेसिस पर कनेक्टिविटी बन गई, वो मिलके अपना काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये इंडिया के लिए भी अच्छा नहीं है। हालांकि इतनी सारी चीज़ें हुई, यूएस के जो सेक्रेटरी हैं ऑफ स्टेट हैं ब्लिंकन, उन्होंने क्या किया, क्रिटिसाइज़ भी किया कि भारत में जो है ह्यूमन राइट को वायलेट किया जा रहा है। आर्टिकल 370 जम्मू एंड कश्मीर का मुद्दा लेके आए, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का मुद्दा लेके आए, ठीक है। मोदी गवर्नमेंट हिस्टोरिकल्स बहुत ज़्यादा रॉन्ग कर रहे हैं, ये सब चीज़ें पास्ट की चीज़ों को बहुत ज़्यादा बदल रहे हैं, ऐसे भी बहुत सारी चीज़ें उठ, ये सब डिफरेंसेस हैं। तो कहीं ना कहीं इन मुद्दों को भी हमने यूएस को क्लियर करना पड़ेगा कि ये हमारे जो है यूनिलैटरल मुद्दे हैं, मतलब ये हमारे कंट्री के खुद के मुद्दे हैं, आपको इसमें बोलने की ज़रूरत नहीं है। अपनी फॉरेन पॉलिसी कुछ इस तरह से फ्रेम करनी होगी हमारे भारत सरकार को। ना इसमें UPSC मेंस का पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए कि अगर ये क्रिटिसाइज करती है यूएस तो भारत क्या करे। तो मैंने एक सॉल्यूशन दे दिया, भारत क्या करे, भारत को बोलना चाहिए यार जम्मू एंड कश्मीर वाला मुद्दा हमारा है, आप कैसे क्रिटिसाइज कर सकते हो, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट वाला मुद्दा हमारा है, आप कैसे क्रिटिसाइज कर सकते हो, राइट। तो फॉरेन पॉलिसी हमें कुछ इस तरह से डेवलप करनी है कि अगला बंदा चाहे कितना ही तगड़ा हो, हमसे भिड़ ना पाए वो। समझ में आ गया? ओके, चलिए नाउ नेक्स्ट एडिटोरियल बात करते हैं, वैक्सीनेशन क्या बच्चों को देनी चाहिए, तो उस पर उस पर आर्टिकल है और बहुत सारे ऐसे आर्टिकल आएंगे, ना ही इसके नोट्स बनाने ना ही कुछ, सिर्फ मैं बता देता हूँ। इंडिया वैक्सीनेशन ड्राइव अभी चल रही है और बात की जा रही है कि अगले महीने से शुरू भी कर देंगे हम। और बच्चों के लिए कौन सी है, एक तो है Zydus Cadila ZyCoV D, three dose plasmid DNA vaccine है, 66% एफिकेसी है। एक कोवैक्सीन की भारत बायोटेक्नोलॉजी वैक्सीन है जो बारह साल से नीचे को दी जाएगी। फाइजर एमआरए वैक्सीन है, authorised in those above twelve and Moderna to may be approval in US, both countries are reported in discussion with Indian. Pfizer और मॉडर्ना दोनों ही यूएस की वैक्सीन है और भारत के साथ कॉन्टैक्ट में लगी हुई है कि ये भी आप अपने जो है चिल्ड्रंस को दे सकते हैं। ओके, दूसरा, in India only around ten percent of all adults have been fully vaccinated. और ऐसे ही रैंडम फैक्ट दिए गए हैं, आपको बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये माइंड में डाल लीजिए कि चिल्ड्रन को भी वैक्सीनेशन देने का प्रोग्राम अब भारत स्टार्ट करने वाली है और जाइडस कैडिला और कोवैक्सीन भारत बायोटेक्नोलॉजी ये शुरू कर रही है। इस आर्टिकल से आपने एक और चीज़ जो है नोटिस की गई होगी या आपने नहीं की है तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर जाइडस कैडिला एक डीएनए वैक्सीन है, ठीक है। उसके बाद जो दूसरी है फाइजर जो है एमआरएनए वैक्सीन है। तो ये दोनों अलग क्या है? ये एक डीएनए वैक्सीन है, एक एमआरएनए वैक्सीन है। और इन्हीं चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ों को UPSC पकड़ता है। और अगर कोई बंदा ऐसे एडिटोरियल नहीं पढ़ रहा है, ये छोटी-छोटी चीज़ों को नहीं पकड़ रहा, तो वो the Hindu analysis सिर्फ ऊपर ऊपर से पढ़ रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, बाद में अपने एस्पिरेंट जो दूसरे लोगों से भी डिस्कस कर सकते हैं कि क्या आपको डीएनए और, अ, जो आरएनए वैक्सीन में डिफरेंस पता है। नाउ सबसे पहले मैं बता देता हूँ difference between DNA and RNA vaccine होता क्या है। उससे पहले डीएनए और आरएनए वैक्सीन तो अब बनानी शुरू करी, इससे पहले ट्रेडिशनल वैक्सीन बनाया करती थी। तो जनरली जो क्या करते थे, जो अगर हमारे पास जो कोई भी बीमारी हो रही है वायरस और बैक्टीरिया की वजह से हो रही है, तो हम क्या करते थे, ट्रेडिशनल वैक्सीन पूरी वायरस और बैक्टीरिया पर ही डिपेंड करती थी, ठीक है। बट अब जो डीएनए और आरएनए वैक्सीन है वो किस पर डिपेंड कर रही है, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन कैरी आउट कर रहे हैं, यानी कि वायरस का हम एक पार्ट लेंगे, उसमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन को भी, अ, इंक्लूड करके डीएनए और आरएनए वैक्सीन बनाई जाएँगी। बट अब थोड़ा सा डिफरेंस है, बहुत क्या है, DNA and RNA vaccine works the same way as each other but have some differences. With DNA vaccine, virus genetic information is transmitted to another molecule that is called mRNA. Virus, the virus genetic information, जैसा मैंने बोला ना, एमआर, डीएनए और आरएनए वैक्सीन क्या करती है, इसमें इंक्लूड करती है जेनेटिक मटेरियल को भी, जेनेटिक इंफॉर्मेशन भी, ताकि जितनी बीमारी वो कर रहा है उससे पता चल जाए वो कौन सी बीमारी डेवलप करने वाला है। तो जो वायरस का जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो ट्रांसमिटेड होता है किससे, एमआरएनए मैसेंजर आरएनए से। This means that RNA, mRNA vaccine, you are one step ahead of DNA vaccine. अगर हमारे पास एमआरएनए वैक्सीन है तो कहीं ना कहीं हम और ज़्यादा इससे हमें हेल्प मिलेगी as compare to DNA vaccine. Okay, mRNA जो होता है messenger RNA goes into the cell and cell translates it into protein which are ones that organism sees and induce the immune response. बहुत सिंपल है, क्या बताया मैंने, एमआरएनए जो, अ, आरएनए वैक्सीन है उसमें से जो वायरस का जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट होगा, ठीक है, दूसरे मॉलिक्यूल में, और उसको एमआरएनए कहेंगे, ठीक है। क्या बताया मैंने, वायरस का जेनेटिक इंफॉर्मेशन एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में ट्रांसफर हो रहा है, उसे एमआरएनए कहेंगे। फिर जो एमआरएनए होगा वो सेल में चले जाएगा, सेल जो होगा, अ, प्रोटीन में बदल जाएगा, और प्रोटीन क्या करेगा, उसी के रिस्पेक्ट में जो भी बीमारी वो क्रिएट कर रहा है उसके रिस्पेक्ट में immune system immune response develop कर देगा। वहीं दूसरा डिफरेंस एमआरएनए और डीएनए में, आरएनए, अ, जो आरएनए वैक्सीन है वो तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन कैरी आउट कर रही है तो उसे एमआरएनए बोल दिया जा रहा है, फिर सेल्स में जा रही है, फिर प्रोटीन, फिर इम्यून सिस्टम डेवलप कर दे रही है। बट अगर डीएनए वैक्सीन की बात करूं, deliver the message via small electrical pulse, electrical pulse के बेसिस पे अपना मैसेज डिलीवर करती है, ठीक है, which literally pushes the message into cell और the advantage is that vaccine is very stable at high temperature, the disadvantage is that required a special device that provide the electrical pulse. अब वो तो directly genetical information carry out कर दे रही है, कौन सी, आरएनए वैक्सीन। बट डीएनए वैक्सीन को क्या है, इलेक्ट्रिकल पल्स की मदद से, मतलब हल्के से आपके इलेक्ट्रिकल पल्स के बेसिस पर आपकी इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाएगी। बट क्या होगा, डिसएडवांटेज ये है कि यार एक स्पेशल डिवाइस की मदद से आपकी वो इन्फॉर्मेशन पहुंचानी पड़ेगी, फिर वो थोड़ा सा और ज़्यादा कॉस्टली है, हालांकि बड़े बड़े टेम्परेचर में सर्वाइव कर पाएगी। तो इसलिए डीएनए और वैक्सीन, डीएनए वैक्सीन का आरएनए वैक्सीन का अपने आप में अलग महत्व है। समझ में आ गया ना क्या है आरएनए वैक्सीन, क्या है, एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में डायरेक्ट ही उनमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र हो जाती है और उसी को एमआरएनए कहते हैं। एमआरएनए फिर सेल में जाएगा, सेल के बाद खुद का प्रोटीन बना लेगा और इम्यून सिस्टम डेवलप करेगा। बट डीएनए वैक्सीन में इलेक्ट्रिकल पल्स की मदद से, मतलब एक स्पेशल डिवाइस की मदद से जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को भेजा जाता है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर में सर्वाइव कर जाता है, बट स्पेशल डिवाइस होना ज़रूरी है और कॉस्ट बहुत ज़्यादा कॉस्टली रहता है। तो दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए आपको। कभी भी इंटरव्यूअर पूछ सकता है ये इतनी ज़्यादा, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी वैक्सीन ले रहे हैं, तो डीएनए वैक्सीन क्या है, आरएनए वैक्सीन क्या है, ये डिफरेंस पता होना चाहिए। और जब मैं ये पढ़ाता हूँ तो बच्चे खुद भी रिसर्च करें, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है the wing of Pegasus the epoch of cyber weapons, ठीक है। अब यहाँ पर वही चीज़ें बताई गई हैं घिसी-पिटी, बट मैं कुछ चीज़ें ये बताता हूँ कि इसराइल किस तरह से डेवलप हुआ। 1990 में होता क्या है, अब्दुल लतीफ़ अय्यास और चीफ बॉम्बर है ये हमास ग्रुप का, हमास वही है, ठीक है, जो पैलेस्टाइन वाला है, ठीक है। तो हमास एक टेररिस्ट ग्रुप माना जाता है। और यहाँ पर हुआ क्या कि इजराइल का एक ऐसा बंदा था, उसने क्या बोला, उसने उसके फ़ोन में कॉल किया, ये जो चीफ बॉम्ब मेकर था हमास का, एक तरह से उसने अननोन कॉल से फ़ोन से कॉल किया और जैसे उसने उठाया और बम फट गया। ऐसा नाइनटीन नाइन्टीज़ में कौन कर रहा है, ये अपना इजरायली फोर्सेस कर रही हैं। अब सोचो इजराइल के ही एनएसओ ग्रुप ने पेगासस भी बनाया है, मतलब आप सिर्फ व्हाट्सएप कॉल आएगी आपका फ़ोन हैक, कैमरा कंट्रोल कर पा रहे हैं, माइक्रोफोन, आप जो बोल रहे हो वो सुन पा रहा है अगला बंदा, सोचो, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें ये 1990 से ही करते हुए आए हैं। 2019 में भी ऐसा ही हुआ, एल्युमिनियम एनर्जी प्रोड्यूसर है, विक्टिम ऑफ साइबर अटैक उसमें हुआ, और बहुत सारी चीज़ें हैं। साइबर, अब जो कुछ कुछ चीज़ें हैं कल के आपने आंसर में इंक्लूड करनी है। साइबर को फिफ्थ डायमेंशन बोला जाता है वॉरफेयर का, क्योंकि उसमें एक तो लैंड वॉरफेयर होगी, लैंड में लड़ाई होगी इंडिया चाइना, सी में हो सकती है समुद्र इंडियन ओशन में, एयर में हवा में हो सकती है, स्पेस में हो सकती है, प्लस साइबर वॉरफेयर एक फिफ्थ डायमेंशन बन चुका है वॉरफेयर का। लैंड सी एयर स्पेस में तो सभी लड़े, सभी देश लड़े, बट पांचवा डायमेंशन अब जो लड़ रहे हैं हर एक देश, वो है साइबर वॉरफेयर। सबसे बड़ा पॉइंट है, आप इसको लिख सकते हो अपना कहीं पर भी, साइबर वो हो गया। जो नोट्स बना रहे हो ना एग्जाम्पल के, इस पर ये वाला पॉइंट लिखो, ये बार बार नहीं आने वाला है।
ठीक है। अब इजराइल रशियन, कोरियन और अमेरिकन्स की तरह अपना पेगासस ये सब बना रहे हैं, राइट। और पेगासस के बारे में वही चीज़ें हैं, कैमरा कंट्रोल कर सकता है, जो चीज़ें हमने कल की। अब मैं थोड़ा सा पेगासस के बारे में कल का क्वेश्चन दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि हम सही डायरेक्शन में हैं या नहीं हैं। Now 29 July UPSC mains question, note है editorial based, what are spywares, discuss the problem created by Pegasus spyware in snoop, snooping the phones of Indian user recently and also discuss the way to tackle the same. कल का एनालिसिस आप लोगों ने देखना है और यहाँ पर हमने ये भी बताया है कि क्या इसका आंसर होगा, model answer, hand written answer इसमें हमने शेयर किया है, इसको आप पढ़ सकते हैं। अब मैं पेगासस कुछ एक महीने से लगातार करा रहा हूं तो 30 सेकंड में इसको रिवाइज करा देता हूं। मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, आ, आपके डिवाइस को एक्सेस कर सकता है। इजराइल कंट्री ने बनाया है, उसके एनएसओ ग्रुप ने बनाया है 2010 में। और इसमें क्या होगा, 2019 में व्हाट्सएप ने ये बोला कि पेगासस आपके फ़ोन में डायरेक्टली मिस्ड कॉल दे के भी, व्हाट्सएप कॉल आके भी आपका फ़ोन हैक हो सकता है। इसको जीरो क्लिक अटैक कहते हैं। जीरो क्लिक अटैक का मतलब क्या होता है, आपको क्लिक भी नहीं करना है, आपको बिना आपकी नॉलेज के आपके फ़ोन हैक हो जाएगा। रिसेंट भारत सरकार ने क्या है, साइबर सुरक्षित Bharat initiative, national cyber security coordination, cyber Swachh Kendra, national cyber crime reporting portal, CERT-In legislation, IT act 2000, data protection bill 2019 और बुदापेस्ट कन्वेंशन बहुत लोगों ने कल डाला नहीं था अपने आंसर में, तो ये पक्का डालें। बुदापेस्ट कन्वेंशन साइबर क्राइम के लिए है और इंडिया इसका सिग्नेटरी नहीं है। नाउ बहुत ज़्यादा वर्स्ट केसेस यहाँ पर आए हैं। बिटवीन अप्रैल 2020 से जून 2021 एस्टिमेटेड 9000 बच्चे जो हैं ट्रैफिक का शिकार हुए हैं, मतलब उनकी बच्चों की खरीद फरोख्त की जाती है एक जगह से दूसरे। इवन अभी भी बहुत सारे बांग्लादेशी बच्चों को दुबई यहाँ पर गर्ल्स को पहुँचाया जाता है। दूसरे शब्दों में बोले हैं तो एक दिन में 21 से जो चिल्ड्रन है उनको ट्रैफिक किया जा रहा है। और चाइल्ड हेल्पलाइन भारत की अगर मैं बात करूँ, 10 महीने में 44 लाख डिस्ट्रेस कॉल्स आई। सोचो 44 लाख कम बात नहीं होती है, बहुत बड़ी बात होती है 44 लाख कॉल्स आना, तो बहुत सीरियस अभी मैटर है। तो कहीं ना कहीं अभी एंटी ट्रैफिकिंग बिल भी आ रहा है, इंट्रोड्यूस हो रहा है। इवन पेंडेमिक के टाइम में अपॉर्चुनिटी कम थी तो बिहार राजस्थान में ये सब चीज़ें हुई। चाइल्ड मैरिजेस के केसेस बढ़े, 10,000 से ज़्यादा केसेस देखने मिले। मध्य प्रदेश में तो इवन 391 चाइल्ड मैरिजेस को रोका गया, ठीक है, और इसके चलते हुए बहुत सारी चाइल्ड मैरिजेस हुई। पर बात यहाँ पर यह आती है कि क्या कोई सरकार के पास डेटा है कितने ये सब चीज़ें हो रही हैं। Government admitted in parliament recently March 21, it does not maintain any national level data specific to cyber trafficking cases. अब बहुत सोशल मीडिया, साइबर ऑनलाइन भी आजकल ख़रीदा बेचा जा रहा है, ठीक है, तो गवर्नमेंट के पास डेटा ही नहीं है। तो ये गवर्नमेंट की एक, इसको हम गवर्नमेंट में जनरली गवर्नमेंट को इसके बेसिस पर एक कॉन्स के बेसिस पर देखते हैं, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि भारत को तो यार इतना साइबर जितना जो मेन मुद्दा है उस पर डेटा आपको बनाना ही चाहिए।
अब जो ये वाली चीज़ है एंटी ट्रैफिकिंग में ये पॉइंट हमेशा लिख लेना आप, India is still classified by the US department of state as a tier two country. US के डिपार्टमेंट ने भारत को टीयर टू में रखा गया है जब भी ग्लोबल ह्यूमन ट्रैफिकिंग की बात आती है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि भारत सरकार इवन मिनिमम स्टैंडर्ड भी फॉलो नहीं कर रही है यार बच्चों को बचाने के लिए। तो एक तो ये पॉइंट लिख लें, एक ये वाला पॉइंट लिख लें, ठीक है। कभी भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग एक देखो कैसे लिखोगे, टर्म है, एक अलग से नोटबुक बननी चाहिए। जब भी मैं ऐसी चीज़ें बताता हूँ ये डेली आएंगी ही नहीं, सोच लो एक बार एडिटोरियल आ गया तो फिर उसके बाद नहीं आएगा। टर्म है ह्यूमन ट्रैफिकिंग लिखना है, फिर ये डेटा लिखना है आपको जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब क्या सॉल्यूशन क्या देना चाहोगे, बहुत सिंपल है यार, सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। इससे पहले बनाए गए थे एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट, 2010 में बोला गया था कि तीन हज़ार तीन सौ तीस बनाएंगे, बट सिर्फ 225 बनी, वो भी पेपर में। सोचो कितना वर्स्ट चीज़ है कि मतलब हम बना तो ले रहे हैं, कानून बना पा रहे हैं, पर इम्प्लीमेंट अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं। तो 330 बनाने की बात की गई थी जिसमें पुलिस और सरकार के ऑफिशियल मिलकर काम करते हैं, बट वो सिर्फ पेपर में है। अफ्रीका से क्या सीख सकते हो, नाइजीरिया से, वहाँ पर बच्चों को इंसेंटिव दिए जा रहे हैं एजुकेशन, सेफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, तो भारत सरकार को भी ऐसा करना चाहिए, राइट। तो ये सब चीज़ें हमने देख ली हैं, एंटी ट्रैफिकिंग केस और फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने चाहिए, ठीक है। जो जो चीज़ें मैंने नोट करने को बोली हैं आपको नोट करनी चाहिए, मे बी आज का जो आंसर राइटिंग है इसमें ही पूछी जा सकती है। नाउ ये जो एडिटोरियल थोड़ा सोच विचार करने वाला है, बहुत सिंपल है। हुआ क्या, मेघालय हाई कोर्ट में रूलिंग दी गई कि state government order requiring the shopkeeper, local taxi drivers, other to get the COVID nineteen vaccine before they resume economic activities is violative of the right to privacy, life, personal liberty and livelihood. अब कोर्ट ने क्या बोला था कि आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज स्टार्ट करने से पहले, ड्राइवर हो, शॉपकीपर हो, आप वैक्सीन लगाना मैंडेटरी है आपको। पर कोर्ट इसमें, इसमें सरकार क्या आती है, मेघालय की सरकार कहती है कि सरकार ने बोला कि एक नया ऑर्डर रिलीज कर दिया stating that requirement of vaccine was merely directory and not mandatory. मतलब मेघालय हाईकोर्ट ने बोला कि मैंडेटरी है, पर राज्य सरकार ने क्या बोल दिया कि ये मैंडेटरी नहीं है क्योंकि राइट टू लाइफ आपकी अपनी बॉडी में ऑटोनॉमी है, आप लगवाना चाहें तो लगवा सकते हैं, नहीं तो आप इस केस में बताइए कमेंट बॉक्स में, मेरे पूरे आंसर बताने के बाद बताइए, आ, मतलब पहले ही बता लीजिए यहाँ पर पॉज करने के बाद कि यार सुप्रीम कोर्ट सही है या सरकार सही है, दोनों ही मुद्दे सही लग रहे हैं। तो इस केस में आपको न्यूट्रल रहना पड़ता है, आप सुप्रीम कोर्ट के भी पक्ष रखोगे और कोर्ट का भी पक्ष रखोगे, ठीक है। फिर एग्जामिनर डिसाइड करेगा कि आप क्या चाहते हैं। नाउ बात यहाँ पर यह आती है कि very fundamental purpose of welfare attached to it. अगर कोर्ट के बारे में बात करें, कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि फंडामेंटल पर्पज है यार दूसरे लोगों को और ज़्यादा, अगर आप वैक्सीन नहीं लगाते तो दूसरे लोगों को कोविड की फैलने की आशंका है। बट कंपलसरी वैक्सीन क्या कोई एक कानून है? यस, कंपलसरी वैक्सीन इंडिया में भी है, अब्रॉड में भी है। कंपल वैक्सीनेशन एक्ट 1880 अलाउ करता है सरकार को to mandate small pox vaccination among children in select areas. Several state तो ऐसा भी है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, लोकल अथॉरिटीज़ को बोलते हैं कि कंपलसरी वैक्सीनेशन स्कीम चलाई जानी चाहिए, ठीक है। तो कंपलसरी वैक्सीन कोर्ट ने बोला, पर सरकार ने बोला, अब सरकार का मेन क्या है? सरकार ने बोला vaccination violates bodily bodily integrity, मतलब क्या हमारे पास अपनी बॉडी का ऑटोनॉमी नहीं है, अगर हमारा मन नहीं कर रहा वैक्सीन लगाने का तो हम नहीं लगाएंगे, ऐसा सरकार ने बोला, ठीक है। It is a well established principle that no right is absolute. But एक चीज़ ये भी है कि देखो सरकार ने बोला कि अगर therefore violating their right to life and privacy, ठीक है, पर ये बोला कि उनके राइट टू लाइफ को वायलेट किया जा रहा है, राइट टू प्राइवेसी को, उनका मन है वैक्सीन ना लगाएं तो नहीं भी लगा सकते हैं। बट एक आ, आपने कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ा होगा, कोई भी राइट एब्सोल्यूट नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं एक्सेप्शन होते हैं उनके पीछे। तो कोर्ट ने उसी का आंसर दिया कि हाँ देखिए सरकार ये कह रही है कि right to privacy, right to life violate हो सकती है, क्योंकि अगर मेरा मन, अगर इंजेक्शन लगाने से मुझे डर लगता हो तो ठीक है, ये भी हो सकता है। इंजेक्शन अगर लग जाए तो सिंपल सी बात है, मुझे पता है कि मेरी बॉडी में क्या रिएक्ट करेगा, मैं अलग ही हार्मोन रिलीज कर रहा हूँ, तो ये मेरे राइट टू लाइफ को वायलेट कर रही है। तो इसलिए it is well established that सभी राइट एब्सोल्यूट नहीं होते, सिंपल सी बात है, राइट टू लाइफ भी एब्सोल्यूट नहीं है, कहीं ना कहीं उसमें रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगी होंगी अगर आपने पॉलिटी पढ़ी है। Justice Puttaswamy versus Union of India, a restriction on privacy can be justified if passes a three prong test. एक राइट टू लाइफ में भी उसको जस्टिफाई किया जा सकता है अगर तीन चीजें उसमें मिली तो। सबसे पहले अगर वो रेस्ट्रिक्शन कानून में दिया गया हो तो ठीक है, जैसे एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 में बोला गया है कि मैंडेटरी है वैक्सीन, तो यहाँ पर ये तो लोगों को लगानी ही पड़ेगी यार, लोग ये नहीं कह सकते कि यार मुझे वैक्सीन नहीं लगानी है। दूसरा, restriction proportional to the objective pursued, मतलब थोड़ा सा लॉजिकल भी होना चाहिए रेस्ट्रिक्शन। तीसरा, the restriction must have a legitimate aim, अगर कोई लगाया जा रहा है तो उसका एम भी होना चाहिए। क्यों? एम तो पता ही है ना, कोर्ट ने कह दिया, सिंपल सी बात है। तो इस केस में आप क्या कहोगे, कौन गलत है? ठीक है, तो मैं कहूँगा यहाँ पर अगर मैं कंक्लूजन देना चाहूँगा तो मैं कहूँगा कि पॉलिटिकल एंगल इसमें इंक्लूड कर दूंगा कि हर एक राइट के पीछे मैं कहूँगा कि यार रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन हर उसमें होते हैं, और पुट्टास्वामी का ये बता दूंगा कितना बड़ी बात है, और ये हर चीज़ में आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अगर कोर्ट ये कर रहा है तो यार सरकार को ऐसा नहीं बोलना चाहिए डायरेक्टरी है, सरकार को बोलना चाहिए अगर आप नहीं लगाओगे तो आप पर कुछ फाइन पड़ सकता है, मॉडरेट फाइन। तो ये है। तो आप एंड में बताओ, आप सुप्रीम कोर्ट का व्यू पॉइंट अच्छा लगा, गवर्नमेंट ऑफ मेघालय का लगा, या पॉलिटिकल एंगल लगा जो कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल है, राइट। अभी बहुत सारे बिल पास कर दिए जा रहे हैं बिना डिबेट के, जो कि डेमोक्रेसी के अपोज में है। Iran nuclear talks can not go on indefinitely. Iran अभी न्यूक्लियर एनरिचमेंट कर ही रहा है, तो कहीं ना कहीं यूएस और ईरान को मिलकर काम करना चाहिए। अगर ईरान में स्टेबिलिटी आ जाती है, ईरान में अभी बहुत सारे जो है कॉन्सिक्वेंसेज लगे हुए हैं, सैंक्शंस भी लगे हुए हैं, राइट, जिसमें क्योंकि भारत पहले ईरान से ऑयल इंपोर्ट करता था, यूएस के प्रेशर में आके कम ऑयल इंपोर्ट करने लगे थे, ठीक है। और क्या है, Pakistan is not the Taliban spokesperson, Tunisia president Saied launches graft crackdown, मतलब जो करप्शन कर रहा है अब उस पर चेक किया जाएगा। मिलिट्री डिप्लॉयमेंट आपके काम का बिल्कुल भी नहीं है। Palestine shot dead in clashes with Israeli troops in West Bank, क्या मतलब है इसका, ठीक है। आपको यहाँ पर आपसे डायरेक्टली जो बहुत ज़्यादा रिपीटेटिव क्वेश्चन आएंगे मैं उन्हीं को डिस्कस करता रहूँगा, राइट। टीवीएस मोटर 1000 करोड़ फॉर इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स दे रहा है और कुछ काम का नहीं है, तो आज हम यहीं पर अपना ये ख़त्म करते हैं। ना आप कहते हैं sir UPSC from ashes to dreams वाला आगे बढ़ाइए, I am waiting from Silchar Assam. Okay, informatic dot हम वो स्टार्ट करेंगे यार, बिल्कुल ये आपको नेचर से ही मिलेगी। ये चलो आज इसका रिलीज करते हैं। Sir can BSc student give the civil services in the final year, और आप ग्रेजुएशन के बाद दोगे यार, जब ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा तब आप दोगे, ठीक है, बिल्कुल दे सकते हैं। सर आंसर राइटिंग में कुछ गाइडेंस दीजिए। आईपीएस शिवम हम पेड यूज़र को देते हैं, आप गाइडेंस एक आंसर राइटिंग का एनालिसिस देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सर मेरा सिलेबस कंप्लीट हो गया है और 2000 आ, सर आपके आपके प्लान में कंफ्यूजन हो रही है, रोज़ सारे सब्जेक्ट पढ़ूँ या सिंगल सब्जेक्ट प्लीज़ करो। आगे का plan sir I am Vikas, can we be together to forward our preparation. 2022 फोड़ेंगे, बिल्कुल फोड़ो यार, दोनों मिलके आप काम करो। आ, बिल्कुल प्रीति सरवान जी आपको गिवन नंबर दिया गया है इनिशियल में, आप उस पर व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, हम आपको गाइड करेंगे। Sir how fertility depend on education, ये देखिए प्रीति सारवान जी ने अच्छा दिया है कि यार अगर आप एजुकेटेड हैं तो आपको पता होगा फैमिली प्लानिंग कितनी है। सर मुझे लगा ये आपका एडवर्टाइजमेंट है, फिर बता ओके। सर अगर UPSC का एग्जाम 2025 तक देना हो तो हिंदू न्यूज़पेपर जो आप पढ़ा रहे हो वो वीडियो देख के खुद ही भी बिल नहीं, उसके बाद हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है यार। सृष्टि यादव 2025 में दे रहे हैं तो अभी सिर्फ हल्का हल्का बेस क्लियर कीजिए, एनसीईआरटी से शुरू कीजिए। क्लास सेवन्थ ज्योग्राफी बुक में UPSC क्वेश्चन बताइए। मैं ये सोच रहा हूँ कि जो एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज हम कर रहे हैं उसका एक वीडियो प्लेलिस्ट निकालूं जिसमें हम टेस्ट सीरीज ही करेंगे, राइट। सर सुप्रीम कोर्ट खुद ही इंटरवीन करता है या कोई पिटीशन फाइल करता है जब ऐसा कोई भी प्रॉब्लम होता है देश में तो? नहीं, सुओ मोटो खुद कर सकता है। Monsoon session going on, money bill and ठीक है, विंटर सन। ओके चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही करेंगे। बाकी लगातार pr publication के जो चैनल है उसको चेक करते रहिए, टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, सर्च कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अब नई चीज़ें भी आने वाली हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।